हेलो दोस्तों आपका हमारे चैनल पर स्वागत है आज फिर से हम आपके लिए कुछ ऐसे important question लेकर आए हैं जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्पूर्ण हैं आपके एक्जाम में पूछे जा सकते हैं इसलिए आप हरे question को ध्यान से पढ़िएगा और वीडियो को लाश बिक्रमादित हर्सवर्धन या फिर असकंद गुप्त इसमें से जो सही उत्तर है वो आपको बताना होगा तो इसमें आपका ये जो सही उत्तर है वो हर्सवर्धन है क्योंकि इन्हें के सासनकाल में हो इंसांग भारत आया था अगला question है हमारा इन बासाहों में से किसे कहा जाता था आपको बताना है कि जो बासा के नाम नीचे दिये गये हैं इन में से किसे कलंदर कहा जाता था बाबर हुमायू अकबर या फिर सा जहां तो इसमें से जो सही उत्तर है वो बाबर है इसलिए नंबर आपसन जो है वो आपका बिलकुल सही होगा अगला question है बंग का बिभाजन करने वाला गौणनर जनल कौन था करजन कैनिग मिन्टो या फिर मेयो आपको बताना है इसमें से जो सही उत्तर है तो सही उत्तर आपका ए नंबर है या बिभाजन जो हो करजन ने किया था इसलिए ए नंबर आपसन जो होगा बिलकुल सही होगा अगले question पे ध इससे जुड़ा हुआ है अगला question है जे जाक ध्यान दीजे का question हमारा क्या है जे जाक भुक्ती का पुराना नाम था आपको बताना है जे जाक भुक्ती का पुराना नाम क्या था इलाहबाद सौराष्ट बुंदेल खंड कानपूर इसमें से कौन सा उत्तर सही होगा तो इसमे question है अगला question है महाबली पुरम के रथ निर्मार किसने कराई था नर्सिंग वर्मन फस्ट महेंद वर्मन अमोग वर्ष या फिर राजेन फस्ट इसमें से कौन सा उत्तर सही होगा तो इसमें A number जो है बिल्कुल सही होगा यह नंबर में आपका नर्सिंग वर्वन फश्ट है अगला क्वेश्चन है हमारा पलासी का यूध कब लड़ा गया था 1749 में की 1757 में फिर 1764 में फिर 1782 में तो आपको बताना है कि किस वर्स जो है प्लासी का युद्ध लड़ा गया थो तो इसमें B नंबर जो है आपका सही होगा 1757 में लड़ा गया था इसलिए B नंबर आपसन सही होगा अगला क्वेश्चन है मारा पंच सील का नारा किस से संबंदित है अगला क्वेश्चन है अगला क्वेश्चन हमारा क्या है अगला क्वेश्चन है निमलिकित में से किस को लोग नायक के रूप में जाना जाता था तो आप संदेख लीजिए, आपको इसमें से बताना है किसको लोग नायक के रूप में जाना जाता था C.F. Andrews, J.Prakas Narayan, चितरंजन दास या फिर आस्तोस मुखर जी तो इसमें से B.N. आपका सही होगा, B.N. में आपका क्या है, J.Prakas Narayan, सही उत्तर होगा इन्ही को लोग नायक के रूप में जाना जाता था अगला क्यूशन है हमारा, भूदान आंदोलन का प्रवर्तक किसे माना जाता है, भूदान आंदोलन का प्रवर्तक किसे माना जाता है तो आपसन में हमारा, J.Prakas Narayan, सिरी राम चंडरेड़ी, महत्मा गांधी, विनोवा भावे इसमें से जो सही उत्तर है, वो D.N. है विनोवा भावे, D.N. उत्तर जो होगा, बिलकुर सही होगा अगला कुश्चन है मारा, Hunter आयोग ने किसके विकास पर अधिक बल दिया प्रात्मिक सिच्छा, माध्मिक सिच्छा, इस्तरी सिच्छा या फिर तकनीकी सिच्छा इसमें से जो सही उत्तर है, वो E.N. है प्रात्मिक सिच्छा पर अधिक बल दिया अगला question है हमारा विलाई इस पातकार खाना इस्थित है विलाई इस पातकार खाना इस्थित है कहां इस्थित है 36 गड़ में जारकंड में मद परदेश में या फिर ओडिशा में तो इसमें से जो सही उत्तर है वो ए नंबर है 36 गड़ में इस्थित है इसलिए ए नंबर आफस पादी सैलों का उधारण है तो आफसन में हमारा स्लेट संगमरमर सेल या फिर ग्रेनाइट तो इसमें से जो सही उत्तर है वो आपका सी नंबर है सी नंबर में क्या दिया गया है सेल दिया इसलिए सी नंबर उत्तर सही होगा अगला क्वेश्चन है हमारा पुछल तारे के आपको बता दिना होगा तो पुछल तारे के पूच की जो दिसा होती है वो सूर से दूर होती है इसलिए B number option जो होगा विलकुल सही होगा अगला question है हमारा निमलिकित में से कौन सा भ्रहन से संबंदित है आपको बताना है निमलिकित में से कौन सा भ्रहन से संबंदित है समप नति लंब घाटी, हाग बैंक या फिर ग्राबेन तो इसमें से जो सही उत्तर है वो आपका D नमबर है ग्राबेन जो है वो भरंस से सम्बंदी था है इसलिए D नमबर आपसन सही होगा अगला क्वेशन है निमलिखित में से कौन सा उस्ण कटबंदी ये मरुस्थल नहीं है आपको पताना है निमलिखित में से कौन सा उस्ण कटबंदी ये मरुस्थल नहीं है आटा कामा, अर्बिया, गोबी या फिर काला हारी इसमें से जो सही उत्तर है वो आपको पता देना हो तो इसमें सही उत्तर C है गोवी, C नंबर उत्तर जो होगा सही होगा, ये एक उर्ष्लकट बंदी ये मरुस्तल नहीं है, अगला क्वेशन है हमारा निमलिखित में से कौन सा भुगतान संतुलित सूची के अंतरगत नहीं आता है, तो आपसन देख लीजिए, आपसन में हमार बाह रिडो का बजट अनुमान भारत और बिदेशों के बीच अंतरण भारत आई एम एफ और बिस बैंक के बीच अंतरण संग छेतरों को दिये गए अनुदान, इसमें से जो सही उत्तर हो, आपको बताना होगा, इसमें जो सही उत्तर हो, D नंबर है, संग छेतरों को दिय अंहारा अनुदान डी नंबर ऑफसन सही होगा अगला क्वेशन है कि haben अनुची जात या जंजात के लिए 65 कश्ञ यहोजना में एक किटना धन भय हुए आपको ब्दाना यह अनुची जात यहास जनजात के लिए 65 वरसीय योजना में कितना धनभय हुगा 237 करोण 300 करोण 500 करोण या फिर 600 करोण इसमें से कौन सा सही उत्तर है यह आपको बताना है जो सही उत्तर होगा उसी पे आपको सही निजान लगा देना होता है उसी आप्षन पे तो इसमें आपका बी नंबर सही होगा 300 करोन 300 करोन जो है वो सही उत्तर होगा इस प्रशन के लिए अगला कुश्चन है हमारा किस पंचवर्शी है योजना द्यान दीजे कुश्चन हमारा इसके अग्रवर्ती लट्ष के रूप में अंगी कार किया गया था ध्यान दीजे का आपको बताना है किस पंच वर्षी योजना में गरीबी हटाना इसके अग्रवर्ती लक्ष के रूप में अंगीकार किया गया था दूसरी, तीसरी, चौथी या फिर छटी इसमें से जो सही उत्तर है वो आपका डी नंबर है छटी अग्ला कुष्टन है हमारा, महत्मा कांधी राष्ट्रिय गरामीड रोजगार गारंटी स्कीम प्रारंब हुई तो 2005 में, 2003 में, 2006 में, 2008 में तो इसमें C नंबर सही होगा, ये जो है वर्स 2006 में सुरू हुई इसलिए C नंबर आपसन सही होगा अगला question है मारा RBI की संतुती की आधार पर बनाये गया आपको बताना है RBI किसके संतुती की आधार पर बनाये गया तो आपसन देख लिए संतुती आपसन देख लिजिए भारतिय केंद्रिय बैंट जान समित रायल कमीशन साइमन कमीशन या फिर नहरू रिपोर्ट तो इसमें से जो सही उत्तर है वो आपका बी नमबर है वो सही होगा रायल कमीशन बी नमबर आपसन जो होगा वो सही होगा रायल कमीशन की संस्तुती के आधार पर बनाया गया था RBI को अगला देखे क्या है अगला question भारतिये संबिधान का कौन सा भाग मौलिक अधिकारों से संबन्दित है तो इसमें से option देख लिज़े भाग 1, भाग 2, भाग 3, एफिर भाग 4 तो इसमें से जो मौलिक अधिकारों से संबन्दित है वो आपका C नमबर अपसन होगा भाग 3 पनचायती राज को सुध्रिन करने है तो भारती संबिधान में निम्लिक्षत में से कौन सा संसोधन किया गए तो इसमें आपका सी नमबर सही होगा तिहतर्मा संसोद, c number आपसन जो है विलकुल सही होगा अगला क्यश्किन है मारा अंतर राष्ट्य ये नियायले का मुख्याले कहां इस्थित है? लंदन में, हेग में या भिर पेरिस में तो इसमेंसे जो सही उत्तर है वो c number है या हेग में इस्तित है इसलिए C number आप संजोगा सही होगा अगला कोस्टन है मारत जंसंख्या नियंत्रन वा परिवार नियोजन विस है भारतिय संमिधान के अंतरगत किस सूची में सामिल है दो इस मेंसे आपका C number सही होगा क्योंकि यह जो है संवरती सूची में सामिल है इसलिए C नंबर आपसन जो होगा हो सही होगा अगला क्वेशन है हमारा निमलिकेत में से कौन सा नीत निदेशक सिधांत बिदेशी नीत से संबंदित है आपको बताना है निमलिकेत में से कौन सा नीत निदेशक सिधांत बिदेशी नीत से संबंदित है अनुछेद 49, 69, 59, 50 and 51 इसमें से आपका D नम्बर सही होगा अनुछेद 51, D नम्बर आपसन सही होगा अगला क्वेशन है मारा जेली बनाने के लिए किस परशन का परियोग होता है? सरकज़धिंद, नम्बर कंटख़बूस थे जेली बनाने के लिए पेक्टिन का उपयोग होता है, इसलिए B number option जो होगा बिलकुल सही होगा, अगला question है केसर प्राप्त किया जाता है, आपको बताना है केसर प्राप्त किया जाता है कलिका से, पत्ती से, पुस्प वर्तिकागर से या फिर बाय दलपुझ से, तो केसर जो ह मानो सरीर में कितनी पसलियां होती है, आपको बताना है, मानो सरीर में कितनी पसलियां होती है, 22, 26, 24 या फिर 28, तो पसलियों की संख्या है, मानो सरीर में 24 है, इसलिए C नंबर आपसंजु होगा, बिलकुल सही होगा, इसका C उत्तर जो है, वो सही है, 24, अगला क्वेशन है हम नवारा ती ये बी का टी का किस रोग से बचाव करता है तपे दिख निख टिर्या निखार के लिए इसके बचाव से नंबर असन जाही होगा अगला question है याता यात signal हो में लाल बत्ती का परियोग किया जाता है क्योंकि आपको बताना है लाल बत्ती का ही परियोग क्यों किया जाता है याता याता या signal हो में तो आपसन देख लिजिए ये खराद दृष्टी वाले लोगों को भी दिखाई दे सकता है दूसरा आपसन है कि इसकी तरग देर सबसे ज़्यादा होती है इसलिए दूर से भी देखी जा सकती है इसलिए आप देखे ambulance हो गया उसमें cross scene जो होता है वो भी जो है red से ही होता है ऐसे बहुत सारी चीज़े जो दूर से दिख सकें आप देखिए indicators red color में बहुत तरह के radium जो लगे होते हैं वो भी red color से ही लगे होते ताकि दूर से दिख सकें बहुत सारी गाड़ीं में चिपका जाता है ताकि दूर से पता चल सके light पढ़ने पर कि यहां आगे गाड़ी है या गाड़ी चल रही है वीडियो पसंद आया हो तो आप